Hello friends, क्या हम जानते हैं कि हमारे skin में जो pose है और उनसे जो पसीना निकलता है, sweat glands, तो उन्हीं pores से जो बाहर का पानी है, swimming pool का, वो हमारे शरीर के अंदर क्यों नहीं जाता? Why only there is a semi-permeable membrane which prevents this water from the inlet. तो ये क्या बात है जिसकी वज़े से ऐसा हो पाता है? या फिर एक साधू माराज है जो पिछले 15 सालों से अपने एक हाथ को hands up की position में उन्होंने कर रखा है, लेकिन 15 साल से hands up की position में करने के बावजूद भी वो बिल्कुल healthy है और उन्हें कोई problem नहीं, वो अपने day to day routine का काम करते हैं और दूसरे साधू माराज है, उन्होंने ऐसी तपस्या की है कि जब भी वो कोई वस्त्र, गेरूए वस्त्र जो धारन करते हैं, तो धारन करने के बाद वो आग के अंदर जो यग्य होता है, उस यग्य के जो अगनी कुंड बना होता है, उसी अगनी कुंड में वो बैठ गए और बैठने के बाद उनके जो वस्त्र उन्होंने धारण कर रखे हैं वो जलते नहीं है तो इसका कारण क्या है लेकिन जैसे ही वो सादू महात्मा जो है अपने गेरुए वस्त्र को चेंज करते हैं तो चेंज करने के बाद जो वस्त्र उन्होंने धारण कर रखे वो अपने शडीर से हटाए उसके बाद वो वस्त्र जल जाते फिर उनको जलाया जाये तो वो वस्त्र जल जाएंगे लेकिन जब उन महराज ने उन वस्त्रों को धारण कर रखा है और वो अगनी कुण में बैठे हैं तो वो वस्त्र नहीं जल रहे तो ऐसा क्यों होता है ये स इस्टाग्राम पर सब messages कर रही थी तो ये कैसे possible हो पाया फिर एक कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपने भोजन में कील खाता है जो अपने भोजन में ऐसी सुई धागे वाली सुई खा जाता है और उसको आज तक भी कभी कुछ नहीं हुआ या फिर आपने देखा होगा अफरीका क लोग अपने शरीर पे नसे टैटू बनवाते हैं बलकी अपने शरीर में पियर्सिंग भी करवाते हैं and what is that piercing कि पूरे शरीर को वो छेद करके पियर्स करके इतने सारे कुछ अलग से जो ओनामेंट्स है वो धारन करते हैं तो उनको दर्द नहीं होता और अगर वो इसको कैर हैं तो क्या कैरी करते वक्त भी उनको दर्द नहीं होता तो ऐसा कैसे पासिबल है कि कोई व्यक्ती जहर पी जाता है लेकिन वो बिल्कुल फित है कोई व्यक्ती फोन का चार्जर खा गया है फिल्क πिसा प्र सादू माराज जिनोंने 15 साल से हाथ एपना उपर खड़ा कर रखा है लेकिन फिर भी उनको कुछ नहीं होता कोई दर्द नहीं होता और कोई सादू माराज है जिनके कपडे जो है वो जब गेरुएवस्स धारंकर रखे हैं अगनी कुन में बैठे हैं तो ना तो वो जलते हैं न कपड़े जलते हैं तो ऐसा कौन सा उन्होंने fire extinguisher अपने साथ ले रखा है These are all the episodes which is beyond our imagination ये हमारे कलपना से परे हैं और ऐसा तब होता है जब ईश्वर से connection आपका बहुत strong हो गया होता है तो इन्हीं examples के साथ हमें विश्वास करना चाहिए that there is some power beyond science जिसका science भी तरक नहीं दे पाता, logic नहीं दे पाता इन सारे तरकों से परे, इन सारे logic से परे एक शक्ती ऐसी विध्यमान है जिसका कोई मुकाबला नहीं है और उस शक्ती को हमने नाम दिया है Almighty God That is the supreme power and his state is kingly तो यहाँ पर हम यह सीख चुके है John Milton की हमने एक sonnet किया था That is Petrarchan Sonnet आज हम John Milton के एक essay write-up को और detail में discuss करने वाले हैं जिससे पहले मैं भी चाहूंगी कि मैं इश्वर से प्रात्ना करूं कि मेरा यह जो discussion है यह आपको समझ में आए और उस discussion में मैं इतना बढ़िया समझाओं कि उसमें आपके सारे यह जो selection के chances हैं यह बहुत जादा assurance के साथ हो तो इस तरह से हम आज start कर रहे हैं John Milton का topic That is the epic Epic के बारे में हम discussion कर चुके हैं And that epic is paradise lost And do you know how many lines are there in this epic? That is 11,000 lines अब हम पहले ही discuss कर चुके हैं कि John Milton बहुत जादा उनको परेशानी थी किसकी he was suffering from glaucoma disease और glaucoma disease में ऐसा होता है कि आँख की जो nerve है उसका connection brain से तूट जाता है और इसी connection के तूटने की वज़े से इंसान पहले तो blood दिखाई देता है और उसके बाद में पूरी तरह से अंधा हो जाता है तो यही इनकी sonnet that is on his blindness में भी बहुत अच्छे से बखु भी बताया गया है और उसी चीज को उन्ही देविये शक्तियों के साथ यह ऐसा write-up लिख पाए that is called the paradise lost which consists of 11,000 lines तो इनी 11,000 lines की शुरुआत करने से पहले हम कुछ और fact जानेंगे जो की हमारे exam perspective से जरूरी है देखिए अब यह fact जानने के बाद यह पूरा का पूरा epic समझने के बाद आप जब questions करेंगे MCQs करेंगे तब हमें वो MCQs आएंगे हम क्या करते हैं उसका cut shot करके nutshell पढ़ना चाहते हैं और वो जो nutshell हम पढ़ेंगे उसमें हमको जादा फाइदा नहीं होगा फिर हमारे से question answer solve नहीं होगे और आप बिना थियरी पढ़े अगर question answer solve करते हैं तो आप भी 11,000 question answer अगर solve कर लेंगे ना फिर भी कोई मतलब नहीं होगा क्यों? क्योंकि उसका crux उसकी theory आपको समझ में नहीं आई है तो पहले बहुत ज़ादा जरूरी हो जाता है तो यहाँ पर यह पूरी paradise lost की theory मैं आपके सामने लेके आई हूँ और मैं भी इश्वर से यही प्रातना करती हूँ यह golden words बन जाए लेकिन उससे पहले कुछ points का ध्यान हमें रखना है और वो points क्या है? देखिए थोड़े से English की terminology है जिसमें हमें थोड़ा सा असहज महसूस हो सकता है लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि bilingual language के थूँ आपको ऐसा बताया जाए कि यह ऐसे flow करें आपके mind में जैसे नदी का पानी flow करता है that is very smooth thoughts तो इस तरह से हम शुरुआत कर रहे हैं किसकी John Milton के topic की that is paradise lost तो John Milton के topic के में paradise lost में हमें कुछ facts याद होने चाहिए और वो facts मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीके से पहला fact तो paradise lost कब लिखा गया it was near about in 1667 paradise lost की रचना कब की John Milton ने तो 1667 में की ठीक है इसका genre क्या है इसकी style क्या है paradise lost कौन सी shelly में लिखा गया है तो epic shelly में लिखा गया है दूसरा point हमें ये समझ में आया तीसरा point इसमें ये होगा कि इसमें अभी मैंने बताया कितनी लाइने होती है 11,000 lines as it is a epic so it consists of 11,000 lines तो यहाँ पर 11,000 लाइनों का ये जो है epic ये जो महा काविय है ये लिखा गया है तो point क्या हुए 1667 में लिखा गया इसका genre क्या है इसका genre इसकी shelly कौन सी है epic shelly है ये 11,000 lines में लिखा गया है इसका theme क्या है इसका theme है disobedience ठीक है man's first disobedience to God यहाँ पर इश्वर के द्वारा बनाए गए जो कानून है जो rule है उसको क्या किया गया उसकी अभेलना की गई उसको violation किया गया and that violation was done by man that is the first man the father of mankind that is Adam and mother of mankind that is Eve इन दोनों के द्वारा क्या किया गया disobedience और यह जो धोका दिया गया यह इश्वर को दिया गया और जब यह धोका दिया गया इश्वर के द्वारा फिर क्या किया गया इश्वर के द्वारा इनको भी फिर पनिश किया गया तो यही पूरे episodes इस epic में बताये गये हैं that men and women of the mankind that is Adam and Eve committed a sin committed first disobedience and they were expelled from the forest that is called Eden जो हम पढ़ चुके है William Shakespeare के As You Like It May Be Arden Forest नाम दिया गया है तो यह Arden Forest किसका modification है Forest of Eden और यह Eden Forest क्या था यह एक स्वर्ग ही था It was the paradise लेकिन paradise Adam और Eve की गलती की वज़े से यह paradise उनसे छूट गया paradise से बाहर निकाल दिये गए यह दोनो Adam and Eve were expelled from paradise lost and there was a big rebellion through Saturn Saturn ने इसका बहुत जादा विद्रो किया बहुत जादा temptation करने का काम Saturn ने किया and finally there was Jesus resurrection तो यहाँ पर यह सारी बाते हम इसमें discuss करने वाले हैं जिसका theme है क्या? Disobedience अब मैंने आप से बात की थी क्या बात की थी? हमारे पूराने वीडियो में हमने एक बात की थी that was related to God, Priest and Mankind ठीक है? Human being और God की बात की थी? अब human being और God की जो हमने बात की थी उसमें हमने क्या बताया था? कि Shakespearean age में human being ये HB pencil Shakespearean age में क्या focus था? human being पर focus था ठीक है? सारी रचनाओं का जो केंद्र था जो center था वो क्या था? सारी रचनाओं का center था मानव मानव के emotions मानव की सलिलकी मानव के thoughts मानव की विचारधारा ये सारे रचनाओं का जो epicenter था जो focus था वो था human being but as we have already discussed about this term that is called Puritan Age Concierge Puritan Age that is the age of purification purification of feelings and there was love and that love was between the humankind between the humans no it was the love between God and human being so this age was called Puritan Age और John Milton Age इसमें हमने Sanskrit का वाक्य भी discuss किया था that was द्वैतवाद बादवाचारे द्वैतवाद में क्या बताया गया है कि dual sim है God अलग है और human being अलग है लेकिन आज इसके आगे वाली step हम सीखने वाले हैं कि यहां पर यह दोनों अलग-अलग नहीं है मैंने एक word यूस किया था अपने पुराने वीडियो में that is subordinate to human being is a subordinate of God यहां पर यह इश्वर का अधिनस्त कर्मचारी है और God का ही creation है कौन human being God created this energy created what a human being तो God का जो creation है human being तो human being को क्या करना होगा इश्वर की सत्ता स्विकार करनी होगी समर्पन भाव के साथ तो यह चीजे पहले तो यह Shakespearean age में Elizabethan age में क्या कहलाती थी कि God अलग है और human being अलग है और human being जो है वो बस अपने inner thoughts और लव और इस तरह की चीजों में ही विश्वास रखता था लेकिन अब Puritan age में जमाना बदल गया और इस age वस कॉल्ड इस वस आस्ट इन यह क्वेस्टिन इस इस वाल्ड बी लेटेट Elizabethan age बी लेटेट Elizabethan age वाइट इस कॉल्ड बी लेटेट Elizabethan age because Elizabethan age finish up होने के बाद एक नई age आई that is called Puritan age ठीक है इस Puritan age में हमारा focus human being से हट कर किस पर आ गया the relationship between God and human being अब यहाँ पर focus human being पर नहीं रहा किस पर रहा the relationship between God and human being और इसी relationship को सारी चीजों को किस ने बताया है John Milton ने बताया है एक question और आया है आपके लिए और वो question क्या है उस question में बताया गया है कि as Petrarchan sonnet is also called Miltonic sonnet but the theme was not followed by John Milton Petrarchan theme was not followed by John Milton अब यह Petrarchan theme क्या होता है जैसा कि हम discuss कर चुके है sonnet में कि Petrarchan sonnet में problem होती है और क्या होता है solution तो John Milton ने इसी sonnet को बहुत जादा follow किया जिसमें seizureा भी होता है problem का solution भी होता है लेकिन उसने Petrarchan theme को follow नहीं किया तो यह Petrarchan theme क्या है Petrarchan theme मतलब ऐसी theme जिसमें किसकी बात की जा रही है we are talking about the theme of this Petrarchan sonnet was dejected lover यहाँ पर किसी की girlfriend उसके boyfriend को छोड़ के भाग चुकी है उससे नाराज है उसने उसका data भीचाज नहीं कराया होगा इस वज़े से वो परिशान है और अब उसने दूसरा boyfriend बना लिया है इस तरह के trivial love affairs were the theme of Petrarchan sonnet तो यहाँ पर यह John Milton को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया that although sonnet should be there the Petrarchan format should be followed but what is this Petrarchan theme this is completely based on trivial love affairs trivial का मीनिंग मैं आपको बता चुकी हूँ trivial यानि की cheap या तुच्छ तो यहाँ पर यह तुच्छ बाते हैं कि lover boyfriend और girlfriend की बात हो रही है और इस beloved को इस lover को उसकी girlfriend छोड़के जा चुकी है अब यहाँ पर यह जो beloved है यह क्या कर रहा है विलाप कर रहा है शोग कर रहा है और इसको सारा जो शारुक खान का गाना है वो गा रहा है कि जग सुना सुना लगे अब यहाँ पर यह गाना वो जो गाएगा इसलिए यहाँ पर एक थड़का और लगाया गया है कि जॉन मिल्टन यहाँ पर अंधे हो चुके है क्योंकि जब भी हम मेडिटेशन करते हैं जब हमें अलौकिक शक्तियां चाहिए होती है तब इस संसार से डिटैच होना बहुत जरूरी हो जाता है जब तक इस संसार में रहेंगे इस संसार की बातों में इंडल्ज रहेंगे बहुत मुश्किल होता है कि हम उस ईश्वर से connection बिठा पाएं तो उसके connection के होने के लिए हमें एक रस्ता दिया गया है John Milton को एक रस्ता दिया गया क्या? That was blindness And blindness was not the problem That was rather we can say That happiness is not the absence of problem But it is the ability to deal with it यहाँ पर happiness क्या है? This is completely state of mind जैसा हम example पहले भी discuss कर चुके हैं कि कोई व्यक्ती पिकनिक पर गया है समोसे खा रहा है, DJ बज रहा है हनी सिंग आ गया है गाने के लिए और सारे friends उसके साथ है Selfie ली जारी है तब उसको बड़ा आनन दायक महौल लग रहा है लेकिन जैसे ही उसे phone पर उसका message मिला कि वो fail हो चुका है और उसके किसी subject में back आई है तो उसको सारा ये माहौल कैसा लगने लगेगा, बेकार कि समोसा कितना बेकार बनाया है, ठंडा हो गया यहाँ पर friends कितने लालची है, कोई भी पैसा नहीं दे रहा है तो यहाँ पर state of mind में आप प्याज रूटी खा कर भी बहुत खुश रह सकते हैं अगर psychological जो stability है, वो आपके mind में है यहाँ पर John Milton अंधे हो चुके हैं और उनका connection आउटर वर्ल्ड से तूट चुका है ठीक है, तो यहाँ पर philosophical ideas भी आते हैं कि जो western philosophy है, वो किस पे ज़्यादा emphasize करती है western philosophy emphasize करती है God पे और outer world पे outer world कैसा, that is the world related to the world of God right, so this is called western philosophy लेकिन जो हमारी Indian philosophy है, उसका focus आज भी क्या है उसका focus है इंसान की problems, इंसान की समस्याएं तो जब तक इंसान है, समस्या तो होगी क्योंकि मरने के बाद तो जलने का एसास भी नहीं होता तो इस वज़े से जब तक इंसान है, problems तो रहेगी तो ये problems को बहुत ज़ादा इसको discuss करने की बजाए हमें क्या discuss करना चाहिए, हमें निर्वान के बारे में discuss करना चाहिए हमें अपने meditation के बारे में मन्थन करना चाहिए तो यही बात John Milton के साथ हुई और आप भी जानते हैं कि कोई व्यक्ति जो की अंधा है तो उसके पास एक sixth sense आ जाता है आप कोई भी आवाज नहीं करें, कोई उसको color का पता नहीं है कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, वो अंधा है लेकिन उसका sixth sense इतना जबर्दस होता है कि आप 2 km दूर भी खड़े होके अगर उसको देख रहे हैं तो उसको वो vibes आ जाएगी कि कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है और उसको observe कर रहा है तो यह सारी चीजें हमें तो पता नहीं चलती उनको कैसे चलती है Because उनका outer world से connection तूट चुका है इसंपितल की दुनिया से connection तूट चुका है और अब उनका connection, जो broadband connection है वो किस से connect हो रहा है? इश्वार से connect हो रहा है और जैसे ही वो इश्वार से connect होंगे उनके पास ऐसे powers आ जाएंगे ऐसे magical powers आ जाएंगे जिस पे believe करना साधरन व्यक्ति के लिए possible नहीं है तो इसी लिए वो अंधे हुए और ये अंधे होने का जो program था वो भी इश्वर स्वयम ही कराता है जैसे आपने देखा होगा कि जब कोई इनसान सो रहा होता है तब उसे सपने में भगवान आते हैं और direct करते हैं जैसे रामकृष्ण परमहंस काली माता से बाते किया करते थे जैसे सूर्दास का मैंने बताया वो अंधे होने के बावजूद भी शी कृष्ण के जो वस्र पहनाए जाते थे उनको सजाने के लिए वो वस्र का color बहुत easily बता देते थे तो इस तरह से सपने में आके इश्वर क्या करते हैं सारे directions देते हैं और ये directions उनके सपने में आते हैं भगवान जो की कैसे होते हैं पवित्र आत्मा होते हैं जो की कैसे होते हैं if they are having the purified soul and that purified soul is the name of the age that is called Puritan age तो ये question आप से पूछा गया है कि Puritan age the John Milton age is also called with the another name that is called belated Elizabethan age इसको belated Elizabethan age भी कहा जाता है क्योंकि ये Elizabethan age के बाद वाली age है और उसमें किस पर focus किया गया the relationship between God and human being and the Petrarchan theme was dejected the Petrarchan theme was not followed by John Milton because John Milton do consist it was assumed that he consists of some supernatural powers and these supernatural powers should not be wasted in the write-ups that is related to lover and be loved जैसे की कालीदास ने मेगदूत में लिखा है ठीक है ना मेगदूत में यही बात की गई है कि एक lover है उसको expel कर दिया जाता है राश दरबार से और जेल में रख दिया जाता है तो यहाँ पर जो जेल में रख दिया जाता है परवत पर उसको isolation दे दिया जाता है तो अब इस isolation में वो उसकी जो fiance है उसको बहुत जादा miss कर रहा है और miss करने के बाद वो बादल के थूँ संदेश भेजता है क्योंकि उस टाइम WhatsApp तो था नहीं तो बादल के थूँ वो संदेश भेजता है कि मुझे अपनी beloved की बहुत जादा याद आ रही है तो यहां पर वो बहुत charismatic तरीके से कालिदास इन चीजों को explain करते हैं लेकिन John Milton के लिए यह सारी चीजें जो थी यह कैसी थी trivial थी बहुत ही तुच्छ थी and that was not the topic which was related to John Milton and John Milton was not having a kind it's what it was not the cup of coffee or cup of tea for John Milton cup of tea मतलब उससे संबंदित बात नहीं थी this is a idiom this is not my cup of tea यानि कि John Milton के cup of tea नहीं थी यह उनके संबंदित बात नहीं थी कि वो ऐसे तुच्छ बातों पर अपना राइट अपस लिखके अपना time waste करें वो तो बनाये गए थे क्या लिखने के लिए epic लिखने के लिए वो तो बनाये गए थे किसको इनसान को एक बहुत जादा realization कराने के लिए सच्चाई से अवगत कराने के लिए कि इश्वर की सत्ता को आपको स्विकार करना पड़ेगा अगर नहीं स्विकार करते हैं तो आपको ऐसे ही punishment जहलने पड़ेंगे जैसे कि किसको जहलने पड़े थे Adam और Eve को तो ये punishment design किये गए Adam और Eve के लिए और वही mankind वही punishment आज भी जेल रहा है तो इस तरह से हमने जो छोटे बच्पन में lining सीखी है कि अगर कोई भी चोरी करता है तो उसके लिए हम खेल-खेल में कहा करते थे जेल का पानी पिना पड़ेगा जेल की रोटी खानी पड़ेगी तो यहाँ पर वही चीज हो रही है एक लाइन और हमने सीखी है जो बहुत ही colloquial language में बहुत ही जादा famous है लोकोक्ती भी है यह कि यहाँ पर पूछा गया है कि नदी किनारे साप है जूट बोलना पाप है तो यहाँ पर जूट बोलना बहुत जादा भ्यंकर पाप माना गया है क्यों और अगर कोई व्यक्ती जूट बोलता है तो नदी किनारे साप है यानि कि साफ जो है उसको डस जाएगा जो venom है जो poison है वो व्यक्ती में आ जाएगा अगर वो जूट बोलता है तो इस तरह की लाइने की नदी किनारे साफ है जूट बोलना पाफ है ये सब कौनसी आइडियलजी को शो करती है पुरिटन एज को शो करती है जिसमें बार बार human being को बताया गया है क्या ऐसा व्यक्ति जिसमें दोनों गुण विद्यमान है एक गुण तो ये कि उसको इश्व का आपका जो apple है दिल किसी भी तरह से इस तरह का shape दिल का नहीं होता है अगर आपने real heart देखा हो तो real heart का जो structure होता है वो इससे बिल्कूल भी नहीं मिलता है तो ये shape किससे मिलती है that is quite similar to the fruit that is called apple and apple was the forbidden fruit which was prohibited to eat by Adam and Eve by the God God ने मना किया था कि इस forbidden fruit को आप नहीं खाएंगे लेकिन फिर भी Eve ने खा लिया और Adam ने खा लिया और वहीं से सारी परेशानी शुरू हुई तो ये apple का जो shape है ये कुछ इस तरह का similar माना जाता है और उसी को फिर हमने बना दिया दिल क्योंकि हम कहते हैं कि दिमाग कुछ और कहता है और दिल कुछ और कहता है तो दिल is what? दिल is related to all the emotions and romantic feelings and thoughts and मुझे नींद ना आए आमिर खान का गाना ठीक है? दिल movie का मुझे नींद इसने ही आ रही है चैन नहीं मिल रहा है बहुत जादा perplexed feel हो रहा है आप parching tongue हो रही है आपकी burning forehead हो रहा है तो ये सब romantic feeling कब आएगी जब आपका दिल जो है वो किसी के लिए समवेदना महसूस कर रहा है लेकिन यहाँ पर दिल और दिमाग की जो बात की गई है उसमें Puritan Age म John Milton क्या बता रहे है that we should rely on our minds not on the hearts आपके दिल पर भरोसा नहीं करना चाहिए heart पर भरोसा करना चाहिए क्योंकि दिल तो क्या है दिल तो मानता ही नहीं यह दिल है कि मानता नहीं तो यहाँ पर यह दिल नहीं मानेगा क्यों क्योंकि दिल तो एक बार में 72 times धड़कता है जब 72 बार दढ़कता है तो 72 बार इसके thoughts जो है इसके जो emotions है वो change होते जाएंगे लेकिन आपके mind का जो message है वो एक बार में logic के साथ में आपको guide करेगा तो इसी वज़े से कहा जाता है कि दिमाग की सुननी चाहिए वैसे तो प्रोबब क्या है दिल की सुनो लेकिन मैं यहाँ पर जादा rely करना चाहिए और यह mind किस से भरा हुआ है इस mind में इश्वर कर दिया हुआ क्या है intellect इंटलेक्ट यानि की चेतना या विवेक तो जो विवेक इश्वर ने हमें दिया है उस विवेक के साथ ही हमें काम करना चाहिए ना कि इस forbidden fruit के apple जैसे जो apple खालिया गया with a view to that temptation त सारा मामला बिगड गया तो यहाँ पर जब दिल की बात सुनी जाती है तो सारा मामला बिगडने के chances बहुत जादा होते है क्यों क्योंकि यह 72 times धड़कता है the heartbeat is 72 times per minute तो इसकी बात सुनने से better है कि आपको इश्वर ने जो intellect दिया है उस पर जादा focus किया जाए इश्वर ने के बाद आपके मन में dual sim का जो काम है वो चल रहा है क्या एक तरफ तो हो रहा है कि आप वो गुलाब जामुन खा ले और एक तरफ हो रहा है कि नहीं नहीं weight बढ़ जाएगा गुलाब जामुन नहीं खाना चीए तो इन दोनों चीजों में जो activity आप करते हैं because man has been given man has been endured with this potential that is potential of free will ये इश्वर ने खुद को इनसान को एक स्वैचिक शक्तियां दी है कि वो गलत करेगा तो भी वोई करने वाला है सही करेगा तो भी वोई करेगा जैसे हमने देखा है प्रेजिजेंट के पास discretionary powers होते हैं discretionary powers मतलब स्वैचिक शक्तियां होती हैं कि बहुमत ना मिलने पर वो स्वैम खुद का निर्णय कर सकता है कि किसको नेता बनाया जाए तो यहां पर भी यह discretionary powers किसको दिये गए हैं human being को दिये गए हैं वो चाहे तो मन की बात सुन सकता है वो चाहे तो क्या कर सकता है मन की बात कर सकता है मन की बात या फिर lion बात एक ही बात है यहां पर मन की बात कर सकता है that is human being can decide on their own कि उन्हें क्या करना है वो गुलाब जामुन खाना है और मोटे हो जाना है और या फिर अपने intellect अपने विवेक का प्रयोग करके अपने आपको इतना तो कंट्रोल करना है कि नहीं ये इतने छोटे से गुलाब जामुन की क्या उकात जो मेरे ध्रण निश्चय को खतम कर दे तो इस तरह के जो feelings है इस तरह के जो ideas और notions है इस तरह की जो tendencies है वो किसमें बताई गई Puritan age में बताई गई तो आपको क्या याद रखना है ये वाला पॉइंट then Petrarchan theme that much focus was given on the relationship of God and human being while in William Shakespeare age only the focus on Assiden Salilakki and human being but this time the scenario changed completely and this was based on जूट बोलना पाप है नदी किनारे साप है तो यहां की ये feelings हमने थोड़ी सीखी और पाया कि what is the difference between William Shakespeare age and John Milton's age और John Milton's age को ही कहा जाता है Puritan age लेकिन फिर भी उन्होंने क्या follow नहीं किया Petrarchan theme follow नहीं किया क्यों नहीं follow किया because that Petrarchan theme was completely based on what the topic the subject matter that was the departure of beloved और ये beloved का departure John Milton को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया क्योंकि उनको उनका motto तो क्या था उनका motto था जैसे दाते ने inferno लिखा जैसे दाते ने स्वर्ग और नर्ग की बाते बताई जैसे उसने बताया कि cosmos में कैसी energy है और उस energy को आप feel कर सकते हैं and he was already blind तो उसको ये सारी चीजे जो थी ये feel होने लगी और feel होने के बाद में उन्होंने इस epic की रचना की that is called paradise lost तो यहाँ पर मेरे ख्याल से आपको ये difference समझ में आ चुका है that what is the difference between William Shakespeare age and Puritan age लेकिन इसी के साथ मैं ये भी कहना चाहूंगी कि मैंने जिस शिद्दत और इमानदरी के साथ में ये topic तयार किया है उतनी ही शिद्दत और इमानदरी के साथ में आप इसको सीखने की कोशिश करें क्योंकि इसको simplify करने में बहुत time consume हो जाता है देखिए किसी भी topic के बारे में वर्णन करना है और 20 शब्दों में उसका answer देना है तो बहुत मुश्किल हो जाता है 100 शब्द लिखे जा सकते हैं लेकिन 20 शब्द में compact करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो मैंने यहां पर एक छोटा सा प्रयास किया है इश्वर की वर्णना करने के बाद कि मैं ये topic आपको अच्छे से समझा पाऊं तो do let me know in comment box कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है और मैं ये भी कहना चाहूंगी कि ये किसी भी source का cut, copy, paste नहीं है ये सारी चीजें मैंने assemble करके इन चीजों को सीखा, experience किया और simplify करके ये चीजें मैं आपके सामने ला रहे हैं तो आगे बरते हैं और points देखते हैं कि John Milton में और क्या-क्या हमें देखना है Paradise Lost के लिए आपको क्या-क्या चीजे समझनी है जो exam में किसी भी तरह का question आ जाए आप उसको face करने के लिए ready होंगे अब अपनी story स्टार्ट करने से पहले हमें एक चीज और सीखनी है जो कि आपने comment box में भी पूछी है कि meter आप थोड़ा सा बता दीजी तो यहाँ पर मैं completely metrical format तो आपको नहीं समझा सकती क्योंकि वो मेरे किसी दूसरे वीडियो में होगा तो यहाँ पर मैं आपको समझा रहे हूँ paradise lost से related कुछ fact और वो fact क्या है तो वो fact आपका इस point से related है that is called blank verse paradise lost and other works were written in blank verse ठीक है एक तो यह point हमें समझना है और दूसरा point हमें क्या समझना है कि theaters were closed एक point मैंने लिखा था Elizabethan age में theaters बहुत जादा boom पर थे और अब puritan age में theaters जो थे वो close कर दिये गए थे ऐसा क्यों कर दिया गया था क्योंकि यहाँ पर theaters में जो भी discuss किया जा रहा था जो play किये जा रहे थे जो drama प्रस्तुत किये जा रहे थे वो कैसे थे human being से related थे और human being से related होने के कारण उनका subject matter जो था वो कैसा था वो बहुत ही जादा sensuous था sensuous यानि कि physical desires को provoke करने का काम करता था लेकिन John Milton इसके बिल्कुल भी समर्थक नहीं थे he completely dejected this idea of lovers ठीक है? of the kind of theme which is related to sensuous feelings तो यहाँ पर यह जो dramas यह जो theaters closed किये गए उसका reason यही था कि human being से related जो sensuous feelings हैं उनको provoke करना उनको provoke करना उकसाना John Milton का काम नहीं था John Milton का काम था ऐसी feelings को provoke करना जो की हमारा connection इश्वर से strong करें ना कि human being के आपस में interrelations जो थे उसको provoke करना तो इस वाज़े से यह human being से related जो sensuous feelings, जो temptation जो और भी बाकी trivial subjects पर जो focus किया गया था Elizabethan period में in theaters, that's why all the theaters were closed in Puritan age क्योंकि यहाँ पर इनका focus कुछ और है, human being इनका focus नहीं है तो एक तो यह बात आपको याद रखनी है दूसरा क्या, कि यह जो सारे writers, write-ups है John Milton के, वो कौन से form में लिखे गए है, that is blank verse अब यह blank verse होता क्या है blank verse में होता है क्या blank verse में meter पाया जाता है ठीक है, लेकिन it is completely unrhymed यह rhyme scheme क्या होती है और यह rhymes क्या होती है यह जानने के लिए आप मेरा previous video देखें, उसमें आपको समझ में आजाएगा, कि what I mean to say by the term that is called rhyme scheme, तो यहाँ पर यह जो blank verse होता है, यह unrhymed होता है, इसमें rhyme नहीं होती, लेकिन क्या होता है लेकिन meter जरूर होता है तो आईये चर्चा कर लेते है कि यह meter क्या होता है blank verse में हम जो meter देख रहे हैं, वो क्या है ठीक है, blank verse consist of meter and what is that meter, तो यहाँ पर जो meter की बात की जा रही है उससे पहले हमें देखना होका कि I am मतलब क्या होता है ठीक है, यह iambic pentameter में लिखे गए थे और I am मतलब क्या, तो I am मतलब हम कह सकते हैं कि एक foot, ठीक है, एक foot जिसमें दो syllables होते हैं ठीक है, एक syllable दो syllable, तो उसका यह बन गया foot, एक foot ठीक है, तो यहाँ पर blank verse में सबसे जादा iambic pentameter की बात की गई थी and what was that iambic pentameter की I am, जो किसका बना है, एक foot का बना है एक जोड़े का बना है foot में एक जोड़ा हुआ करता था I am यानि की couple और उस couple को इंग्लिश में हमने बोला foot, और उस जोड़े में जो syllable होते थे, वो unstressed और stressed syllable होते थे अब आपके वापस माइंड में होगा की unstressed और stressed syllable क्या है तो देखते हैं हम 1, 2 3 4 and 5 ठीक है? यह unstressed और stressed syllable है अब इस iambic pentameter को side में करके हम देखेंगे कि syllable का मतलब क्या होता है syllable का मतलब होता है the smallest spoken sounds the smallest articulated sound एक time में हम कौन सी एक ध्वनी का उच्चारन करते हैं उसको कहा जाता है syllable जैसे मैं अपना ही word लेती हूँ that is called teacher teacher अब इसमें r नहीं बोला जाता है this is silent teacher teacher को अगर आप bifurcate करेंगे तो यह दो पार्ट में divide हो रहा है teacher को आपने एक साथ नहीं बोला है teacher तो teacher को जो आपने small pause लिया है that is syllable यह एक syllable हुआ और यह दूसरा syllable हुआ ठीक है एक syllable में आपने क्या बोला teacher तो यहाँ पर e और a इस तरह का जो यह हम हिंदी में लिख रहे हैं that is syllable syllable यानि की उच्चारण में की जाने वाली सबसे छोटी ध्वनी को English में syllable कहा जाता है the smallest vowel sound which can be articulated at a time that is called syllable तो आप teacher में आपको कितने syllable मिले t e बोला फिर च अ बोला तो यहाँ पर यह दो syllables का some mission है और एक syllable को आप कुछ जोर देके बोलते हैं that is called stress syllable और दूसरे syllable को आप थोड़ा कम जोर देते हैं that is called unstressed syllable ठीक है तो यहाँ पर यह जो I am है यह foot है और इस foot में इस जोडे में क्या होता है पहले वाला जो syllable है वो unstressed होता है और दूसरे वाला syllable जो है वो stress होता है यह तो एक foot हो गया अब इसी तरह के foot रिपीट किये जाते हैं तो वो क्या कहलाता है pentameter अगर पांच बार repeat किया जाता है तो हम क्या कहेंगे एक जोड़ा तो हो गया foot और पांच जोड़े कितने हो गये 5 feet ठीक है एक जोड़ा हुआ foot और पांच जोड़े कितने हुए plural हो गया तो foot, feet तो यहाँ पर कितने feet हैं जैसे एक पैर है हमारा foot और दो पैर, feet वैसे ही यहाँ पर कितने जोड़े हैं पांच और पांच जोड़े को हमने बोल दिया pentameter दाट इस 5 feet और 5 feet में आपको syllable कितने देखने को मिलेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस ठीक है तो यहाँ पर total syllable कितने हुए आयंबिक pentameter में there are 10 syllables in total आयंबिक pentameter में 10 syllable होते हैं और क्या होता है 5 feet होती है यानि कि एक जोड़ा 5 बार आ रहा है और वो उस जोड़े में syllable का arrangement है वो कैसा है that is unstressed and stressed syllables unstressed और stressed syllable का एक जोड़ा है जैसे पती और पत्नी इन दोनों का एक जोड़ा माना जाता है इसमें आप यह नहीं कहेंगे कि हाँ दोनों पत्नी आ गई और जोड़ा हो गया ऐसे नहीं पती पत्नी का जोड़ा तो यहाँ पर यह पती पत्नी का जोड़ा कैसे आया है unstressed और stressed syllable इन दोनों को मिला कर क्या बन गया foot और यही foot अगर पांच बार repeat होता है पांच जोड़े आते हैं इसमें unstressed और पती पत्नी पत्नी पती पत्नी इस तरह से पांच बार अगर जोड़े आ रहे हैं 5 जोड़े आ रहे हैं उन पांच जोड़ों को आप क्या कहा देंगे foot नहीं इनको कहेंगे 5 feet और 5 feet को ही कहा जाता है pentameter और I am को कहा जाता है joda I am को क्या कहा जाता है joda और 5 बार यह जोड़े repeat हो तो pentameter तो यहाँ पर blank words में iambic pentameter को follow किया जाता था और उसमें 10 syllable होते थे और 5 feet होती थी ठीक है 5 feet मतलब आप समझ गए 10 syllable मतलब समझ गए syllable मैंने आपको बताया सबसे smallest जो vowel sound है उसके articulation को हम syllable कहते हैं जैसे अगर मैं यहाँ पर बोलू water ठीक है water अगर मैं कहती हूँ तो water ठीक है water नहीं कहती हूँ मैं इसको water तो यहाँ पर वो और डर तो यह कितने syllable हुए दो तो यहाँ पर इस तरह से हम किसी भी शब्द को दो भागों में डिवाइड करके या उससे जादा भागों में जाएंगे जैसे देखिए furniture ठीक है furniture में हमने क्या देखा furniture तो कितने syllable हुए है furniture तो यहाँ पर कितने syllable हो गए तीन तो इस तरह से यहाँ पर एक जोड़ा जो कि दो सिलेबल का बना हुआ है पती पत्नी का बना हुआ है ऐसे पांच जोड़े अगर आ जाएं तो पेंटा मीटर कहा जाएगा और I am यानि की जोड़ा तो blank words में meter follow किया जाता था लेकिन rhyme का कोई भरोसा नहीं था क्योंकि epic में अगर rhyme follow करने जाएंगे कि वो शब्द उससे मिलना चाहिए अगर इस पे ध्यान रह गया हमारा तो epic तो बरबाद हो जाएगी क्यों क्योंकि यहाँ पर यह कोई चार लाइनों की poem नहीं कि twinkle twinkle little star how I wonder what you are तो यहाँ पर little star और R इन दोनों को rhyme scheme बनाया जा सकता है तुक बंदी की जा सकती है लेकिन epic poetry में इस तरह की तुक बंदी 11,000 लाइनों में possible हो तो सारा का सारा ध्यान किस पर focus हो जाएगा epic की बजाए rhyme scheme बनाने पर ही सारा ध्यान चला जाएगा इसलिए rhyme को avoid कर दिया गया it is completely unrhymed but it follows a criteria that is called blank verse और blank verse में क्या होता है blank verse में iambic pentameter को follow किया जाता है बात समझ में आ रही है तो यह point भी आपको ध्यान रखना है john milton के paradise lost या किसी भी works related that is blank verse और blank verse होता क्या है free verse से थोड़ा सा different होता है blank verse में क्या होता है तो blank verse में meter follow किया जाता है लेकिन rhyme को ignore कर दिया जाता है तो इस तरह से यह point भी हमारा clear हुआ उसके बार आगे बढ़ते हैं इन 11,000 lines की क्या summary हमने बनाई है उससे पहले discuss करना जरूरी है characters what are the prominent characters who are those prominent characters which are there in paradise lost इनका थोड़ा सा जनम कुणली खोलेंगे और देखेंगे कि यह जो characters है इन characters से related हमें क्या-क्या जानना है तभी हमें story समझ में आएगी जैसे हम कोई movie देखने चले गए और movie देखने में हमें पता ही नहीं कि कौन उसकी girlfriend है कौन उसकी बहन है कौन उसकी मा है अगर characters के बारे में नहीं पता चलेगा तो story समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा और क्योंकि यह story नहीं है यह तो epic है और epic से related characters की जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है तो इस वज़े से characters को पहले discuss करेंगे और story को बाद में लेकिन आपको उससे पहले ये facts सारे पता होने चाहिए और ये भी पता होना चाहिए कि Paradise Lost जो एक epic poem है 11,000 लाइनों में लिखी गई है उसमें किती volumes हैं? 12 volumes were there ये आपको बात examination point of view से याद रखनी है For this kind of epic you need to remember some important point also that is 12 books are there in Paradise Lost ठीक है Paradise Lost में कितनी books हैं कितनी volumes हैं तो 12 volumes में 12 books में ये पूरा का पूरा Paradise Lost जो है वो लिखा गया है लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगी कि इतने simplified तरीके से आपको समझाओं कि ये 12 books के जो terminology है जो सारी चीज़े हैं वो भी आपको समझ में आ जाए एक्जाम में selection भी हो जाए और आपमें confidence भी आजाए कि आप ये सब चीज़े कर सकते हैं क्योंकि अगर कोई दूसरा व्यक्ति कर सकता है तो आप भी कर सकते हैं तो 12 books भी आपको याद रखनी है ये सारे facts मैंने बता है ये याद रखने हैं ना quickly moving to the character list that what are those characters which are very prominent in this Paradise Lost Okay, in this section we are going to discuss what? We are going to discuss the character list of Paradise Lost क्योंकि इन characters को समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि जब इनकी traits आप समझ लेंगे जब इनकी characteristics आपको समझ में आ जाएंगी कि कौन सा पात्र, कौन से चीज को symbolize कर रहा है तो चीजों को समझना बहुत आसान हो जाएगा तो इसी तरह से हम देख रहे हैं अपना first character that is Satan ठीक है? यह जो Satan है, यह सबसे prominent character है Paradise Lost का जिसको Lucifer भी कहा गया है देखें आपने picture देखें होगी Ravan और G1 वाली Ravan में जो बच्चा होता है, जो वीडियो गेम प्ले कर रहा है और everything is monitored by him तो वो जो play कर रहा है, उसमें character play में होता है that is called Lucifer So Lucifer is what? Again, a biblical reference और हम अपनी पहले वाले वीडियो में बात कर चुके हैं कि biblical reference मतलब क्या होता है? biblical reference मतलब होता है illusion तो यहाँ पर भी यह जो character है, यह Bible से लिया गया है Satan को फिर हमने हिंदी में बना दिया है, शेतान तो यह जो Satan है, यह God से विद्रो करता है और God से विद्रो करने के बाद इसका nickname जो है वो बदल जाता है और Satan से हो जाता है यह Lucifer देखिए, कहानी कहां से start होती है? कहानी यह जो paradise lot start होता है वो start होता है Almighty God Almighty God का एक announcement होता है और वो क्या announcement होता है? जैसे कि हमने history में देखा है सल्तनत काल में राजा इलतुतमिश और यह सुल्तान इलतुतमिश अपने मरने से पहले ही अपना उत्राधिकारी का चुनाव कर देता है और यह उत्राधिकारी कौन होती है? रजिया सुल्ताना तो रजिया सुल्ताना क्योंकि एक महिला होती है तो सारे के सारा जो चालीसा दल होता है वो इस निर्ने से बहुत जादा परिशान हो जाता है और परिशान होने के बाद अलग-अलग शडियंत्र रचने लगता है तो इसी तरह से यहाँ पर भी विद्रो उठ खड़ा हुआ जैसे ही ईश्वर ने, आल्माइटी गॉड ने बताया क्या कि यहाँ पर यह जो सबसे प्रॉमिनेंट केरेक्टर अब फ्यूचर में होने वाला है जिसको मैं खुद अपॉइंट करता हूँ और यह सन अप दी गॉड कौन है यह भी हम आगे जानेंगे लेकिन यह अनाउंसमेंट हुआ और अनाउंसमेंट के बाद सबसे ज़ादा परेशानी सबसे ज़ादा नाराजगी किसको हुई? सेटन को हुई उसने का मैं तो इतना ज़ादा राइट हैंड हूँ मैं तो बिल्कुल नरेंद्र मोदी के अमिच शाहर जैसा राइट हैंड हूँ और राइट हैंड को छोड़ कर गॉड ने क्या किया है? गॉड ने मेरे साथ विश्वास घात किया है और ये सेटन जो है ये बहुत ज़ादा किस में भर जाता है? ये बहुत ज़ादा अपने प्राइड में भर जाता है प्राइड के साथ प्रेपोजिशन क्या आता है? इन तो यहाँ पर ये जो सेटन है इसको हद से ज़ादा घमंड हो जाता है कि अरे मैं तो God की इतनी ज़्यादा चाकरी कर रहा हूं फ्लैटरिंग कर रहा हूं मैं राइट हैंड हूं God का लेकिन फिर भी जब अनॉंसमेंट की बात आई तो God ने अपने बेटे को अनॉंसमेंट में बताया कि वो जो है वो आगे सक्सेसर है वो जो है प्रामिनेंट केरेक्टर है यहाँ पर मैंने इतने दिन जो चाकरी करी वो सब कहां गई यह सारी बात तो इस वज़े से यह जो सेटन है यह भगवान से नाराज हो जाता है और नाराज होने के बाद इश्वर की जो सत्ता है जो उनका अबोड है जो उनका घर है रहने का उसको हम कहते हैं हैवन तो अब यहाँ पर यह हैवन से निश्कासित कर दिया जाता है कौन सेटन और यह अपने आप ही चला जाता है और यह कहता है कि भगवान ने जो निर्ने लिया वो गलत लिया यहाँ पर मैं भी बहुत शक्तिशाली हूँ, अमिच शाह हूँ, भगवान का राइट हैंड हूँ, तो यहाँ पर मेरे नाम से अनाउस्मेंट करना चाहिए था, लेकिन अनाउस्मेंट किसी और नाम से हुआ है, तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं प्रोटेस्ट करूँग ठीक है, तो अरबेलियन वस स्टाटट, वाई, बिकास दी सांस गॉद्ध वाई, बिकास दी सांस गॉद्ध वाई इस महाईुद मैं जो दो पार्टियां थी, वो कौन था, एक पक्षतो था गॉद्ध और दूसरा था सेतन, और सेतन जैसे ही, जो स्वर्ग से निश्कासित किया गया, उसका नाम बदल कर, उसने नाम क्या रख लिया, लिूसीफर रख लिया, जैसे आपके ये जो अक्षय कुमार है, इसका नाम पहले क्या था, इन एक्टर का नाम, इन एक्टर का नाम पहले था, राजीव भाटिया, लेकिन किसी पंडित ने कहा, कि आप अगर रा All these things are described in allusions, allusion ये जो लिया गया है, ये जो line ली गई है, ये जो character लिया गया है, कहां से लिया गया है, ये Bible से लिया गया है, Bible में जो कहानियां आप सुनते हैं, that is called testaments, ये सारी कहानियों में से Satan का जो पात्र है, वो जो लिया गया है, Paradise Lost में वहां से लिया गया है, Bible से लिया ग कि अरे नरेंद्र मोदी के पास powers है तो मेरे पास कोई कम powers है क्या क्योंकि मैं तो क्या हूँ पूरी की पूरी सत्ता का mastermind हूँ यहाँ पर God का right hand हूँ और फिर भी मेरा announcement में नाम नहीं लिया तो यहाँ पर घमन की वज़े से वो क्या छेड़ देता है वो rebellion छेड़ देता है एक rebellion में जो इसका साथ देते हैं that is called fallen angels यह सारे के सारे लोग कौन है angels यह सारे के सारे दूत होते हैं ठीक है angels at his bidding speeds यह हमने पढ़ रखा है on his blindness में thousands of angels at his bidding speed तो यहाँ पर यह सभी लोग heaven में साथ रह रह रहे थे किसके God गे और यह क्या कहलाते थे angels कहलाते थे देवदूत कहलाते थे लेकिन जैसे ही यह rebellion start हुआ यह war start हुआ तो उसमें सेटन अपने साथ बहुत सारे लोगों को ले गया और वो बहुत सारे लोग कौन थे वो angels थे और इनको fallen angels इसलिए कहा गया है क्योंकि अब इनको expel कर दिया गया है बाहर निकाल दिया गया है कहा से heaven से तो बहुत सारे angels जो हैं वो भी सेटन के साथ heaven से बाहर निकाल दिये गये क्यों क्योंकि वो भी इसी विद्रो में पाट लेना चाते थे जो एक rebellion हुआ था जो एक war हुआ था जो विद्रो हुआ था उसमें यह fallen angels प्लस सेटन यह इनकी पूरी एक gang बन चुकी थी और यह gang किससे fighting करेंगे किससे सारा विद्रो का सामना करेंगे किससे लोहा लेंगे तो इश्वर और इश्वर की सत्ता heaven में जितने भी बाकी angels बचे हुए हैं उनसे यह fighting करेंगे उनको यह protest करेंगे तो इस तरह से जो paradise lost है उसका सबसे प्रमुक पात्र कौन सा हुआ एक party हुई हमार सेटन और दूसरी इश्वर Almighty God तो यहां पर यह जो सेटन है इसका नाम आपको ध्यान रखना है कि लूसीफर नाम रखा गया इसने rebel किया विद्रो किया और इसके साथ कौन थे सारे के सारे वो angels थे that were denoted और that were named as fallen angels ठीक है कई बार आपने political science में देखा होगा जो national parties होती है ज क्या कर देते हैं दल बदल करते हैं अपना दल बदल देते हैं चेंज कर देते हैं और दूसरी party में चले जाते हैं वैसे ही इन angels ने क्या करा अपनी party चेंज कर दी God के सामराज में थे और कहां चले गए Satan के साथ चले गए तो Satan के साथ जाने की वज़े से इनका नाम क्या रख दिया जाता है वैसे ही यहाँ पर इनको criticize करने के लिए नाम दिया fallen angels and these fallen angels were in the association of Satan ये बात हमें याद रखनी है उसके बाद हम next देखेंगे देखें प्राइड के साथ in proposition आता है I am proud of you but her mother has pride in his son तो प्राइड यानि की गर्व और अभिमान तो उसके साथ proposition आएगा in अब God के बारे में तो बताने की जरूद ही नहीं है because God is termed as absolute power ठीक है God जो है इस paradise lost में absolute power है इनका ही एकाधिकार है ये परम सत्ता है और उस परम सत्ता को कौन challenge कर रहा है सेटर तो यहाँ पर इस absolute power पर ने क्या किया एक creation किया जब उन्हें पता चला कि आदे से ज़्यादा majority of angels has joined the association of Satan तो उन्होंने क्या करा एक creation किया और वो creation कहलाया क्या वो creation कहलाया H.B. Pencil यानि की mankind मानव प्रजाती को उत्पन किया किसने इश्वर में क्योंकि ये सेटन नहीं जानता कि अगर इश्वर किसी की रचना कर सकते हैं किसी को बना सकते हैं तो किसी को बिगारने में भी जादा टाइम नहीं लगेगा जैसे हमने अपने हिंदू mythology में सुन रखा है ब्रह्मा विश्नु महेश तो पालन करता जन्म देने वाले और सहार करने वाले उसी तरह से ये जो इश्वर है ये absolute power है ये बना सकता है तो इसे बिगारने में भी इसे खतम करने में abolish करने में सेटन को इनको time नहीं लगेगा लेकिन maths में कहा जाता है कि जहाँ plus होता है वहाँ minus भी होता है जहाँ divide है वहाँ पर multiply भी है तो वैसे ही इश्वर ने इस character को खुद coin किया है हम Big Bang Theory में भी पढ़ते हैं कि पूरा जो है Earth एक planet है और ये जो planet है ये कहां से आया है Big Bang Theory हुई bulging हुआ और bulging से ये एक पार्ट अलग निकल के आगया जाने के बाद अपने right hand के जाने के बाद सोचा कि मैं एक नया creation करता हूँ और उस नय creation का नाम था mankind, human being और यह सोचा कि ये human being कुछ समय बाद मेरी सत्ता में आ जाएंगे परम सत्ता में आ जाएंगे अलग के ज्ञान प्राप्त करने के बाद ये almighty God की जो criteria है जो उसका जो औरा है उसी औरा में ये भी समा जाएंगे तो इस वज़े से यहाँ पर ये creation किसके द्वारा किया गया? God के द्वारा फिर इनके जो challenge करने वाले थे वो कौन थे? Satan थे Satan किसी जमाने में भगवान के right hand हुआ करते थे लेकिन जैसे ही announcement हुआ उसके बाद ये Satan जो थे नाराज हो गए कैसे? वैसे ही जैसे की रजिया सुल्ताना के सुल्तान बनने के बाद चालिसा का जो दल था जो nobles का group था वो नाराज हो गया next character और देखते हैं कि कौन सा character हमें सीखना है? next character आपका आता है son of God अभी मैंने बताया कि एक announcement हुआ और उस announcement में Satan का नाम नहीं लिया गया और किसका नाम लिया गया? son of God and son of God was Jesus Christ ये son of God कौन थे? ये Jesus Christ थे और Jesus Christ भगवान के angel नहीं थे ये इनके क्या थे? son थे तो इस almighty absolute power का जो part था, जो segment था वो कहलाया son of God and son of God was Jesus Christ इनहीं Jesus Christ ने क्या किया? तो war जो हुआ था Satan और भगवान के बीच में तो Jesus Christ ने Satan को हराया इस war में और हराने के बाद जीत हासिल की तो इस वज़े से Jesus Christ ने दो काम किये क्या किये? एक तो Satan को defeat किया और दूसरा human being ने जितने भी गुना किये है उन गुना की सारा sacrifice उस गुना का सारा compromise किसकी तरफ से हुआ? Jesus Christ की तरफ से हुआ क्योंकि Jesus Christ की लाइन है कि हे इश्वर इन्हें माफ कर देना ये नहीं जानते ये क्या कर रहे है ये लाइन हमने अपने स्कूल डेस में किसी चैप्टर में जरूर सुनी होगी तो ये लाइन Jesus Christ ने क्यों कही? क्योंकि Jesus Christ को प्रत्वी पर भेजा गया था किसके लिए? Because He was the Son of God और प्रत्वी पर इनसान ने जो भी गलत काम किये है जो भी ऐसे दुश क्रत्वी किये है जो कि उसे नहीं करने चाहिए तो उन सब का पनिश्मेंट समेटने के लिए कौन सा इंकार्णेशन हुआ कौन से अवतार की उत्पत्ती हुई तो दाट इस Jesus Christ Jesus Christ ने इस प्रत्वी पर जनम लिया और humankind की तरफ से human being की तरफ से जितना sacrifice करना था उनके पापों को धोने के लिए जो सर्फ एक्सल पाउडर चाहिए था वो सर्फ एक्सल पाउडर Jesus Christ ने प्रोवाइड किया तो यहां पर यह जो crucifixion था यह क्या था सारे के सारे इश्वर ने जो यह humankind बनाया है इस humankind द्वरा किये गए सारे पापों को धोने के लिए Jesus Christ को crucify किया गया उनका crucifixion किया गया और crucifixion के बाद जो भी blood निकला उसी blood में से यह माना गया कि अब मानव प्रजाती का उधार जो redemption है जो मुक्ती है अब वो संभग हो पाएगी so this big sacrifice was done by Jesus Christ because he was the supporter of humankind and he was the big kind of supporter and he was very much adamant to this human race वो बहुत जादा adamant थे कि यह human race एक दिन heaven में जाने जितना काबिल हो जाएगी और छोटी मोटी जो गलतिया है उसके लिए मैं sacrifice करता हूं तो Jesus Christ ने sacrifice किया सेटन के साथ war किया war में जीते भी और इस तरह से Jesus Christ जो son of God थे उन्होंने अपना यह जो पद है इसको बहुत बखुबी समाला so he is also a prominent character in Paradise Lost next देखे Holy Spirit या Muse ठीक है यह Holy Spirit या Muse क्या थी यह inspiration के लिए बुलाई जाती थी inspiration के लिए और किस के लिए these were the gods and goddesses ठीक है यह gods and goddesses थे जो की बुलाई जाते थे inspiration के लिए बुलाई जाते थे and they were basically Greek gods and goddesses देवी और देवता लोग किस लिए बुलाई जाते थे inspiration के लिए बुलाई जाते थे to provide the energy and they were having the conventional ideas of these kinds of gods and goddesses in Greek तो Greek mythology में हमें muse देखने को मिलता है और यह muse क्या करते थे these muse were doing invocation इनको invocation के लिए बुलाया जाता थे inauguration के लिए नहीं invocation के लिए invoke याने कि आवान करना किसी को संबोधित करना बुलाना तो John Milton ने muse को बुलाया and this muse was from Greek mythology and this is also called Holy Spirit और इनको क्यों बुलाया जाता था इनका आवान क्यों किया जाता था देखिए इस तरह के कोई भी words आपको answer में exam में लिखने नहीं है तो इस वज़े से इन भारी words से घबराएना मैं इसको हिंदी में भी आ रही हूँ प्लस आपको ये exam में नहीं लिखने आपके पास option आएंगे सिर्फ आपको क्या करना है mark करना है सिर्फ OMR sheet भढ़नी है इस वज़े से यहाँ पर इन words की spelling अगर नहीं भी आती है कोई बात दी आप इनका क्रक समझने की कोशिश करें कि मैं कहना क्या चारी हूँ that's why I'm going for bilingual method तो यहाँ पर इन देवी देवताओं का आवान किया जाता था आपने देखा होगा जब भी कोई यग्य होता है या कोई भी अच्छी बात जब कोई अच्छा समारों में कोई start किया जाता है inauguration किया जाता है तो हम क्या करते है देवी देवताओं का आवान करते है और उस आवान को English में कहा जाता है invocation and the purpose of this invocation is to provide the energy to the writer to provide the inspiration to the writer and this inspiration will make him possible to write this such a long epic 11,000 लाइनों का महा काव्य लिखना मजाक नहीं होता है उसके लिए आपको आलोकिक शक्तियों की जरूरत होती है और वो आलोकिक शक्तियां English में कहलाती है the invocation of muse and muse is completely a holy spirit तो यहाँ पर इस spirit को क्यों बुलाया जा रहा है energy लेने के लिए बुलाया जा रहा है inspiration के लिए बुलाया जा रहा है अपनी battery फुल करने के लिए बुलाया जा रहा है ताकि इतने बड़े महाकावी को बिना किसी गलती के साथ में लिखा जा सके जैसे कि आपने देखा होगा Hindu mythology में मैं साथ साथ ये सब चीज़े क्यों बता रही हूँ इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको ये चीज़े याद हो जाए क्योंकि ये चीज़े आपके लिए day to day routine में काम में नहीं आती है तो यहाँ पर हम गणेश चतुर्थी मनाते हैं और हमने देखा है कि गणेश भगवान को हम अपने घर में स्थापित भी करते हैं और कुछ दिनों के बाद में उनका विसरजन कर देते हैं तो ये लॉजिक क्या है क्या आपने इस लॉजिक को कभी जानने की कोशिश करी इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक है कहा जाता है कि वेद व्यास जब महाभारत लिख रहे थे तो महाभारत भी महाकाव्य है एपिक है और एपिक लिखने में कोई भी साधारन व्यक्ति इस महाकाव्य को पूरा नहीं कर सकता बिकोज बहुत सारी प्रॉबलम आती है नीद आती है वाश्रूम जाना होता है खाना पीना होता है, हाला कि वो रिशी थे तो उनको इतने ज़ादा distractions नहीं होते होंगे लेकिन फिर भी महा काविय लिखने में कुछ न कुछ प्रॉबलम तो आती है तो अलोकिक शक्तियों का आवान किया जाता है तो वेद व्यास ने बुलाया किसको WhatsApp किया, Call किया और Call करने पर वीडियो कॉलिंग करके गणेश ची को बुलाया इसका परपस क्या था? कि भई महा भारत लिखनी है और ये महा काविय है, इतना लंबा महा काविय और मैं कैसे लिख पाऊंगा तो प्लीज मुझे help आउट करने के लिए आपाए अब गणेश जी जब वेद वियास जी से मिलने गए सारी बात डिसकस हुई तो गणेश जी ने कहा कि अरे मेरा तो बहुत चंचल भी है अरे मैं तो एक बच्चा हूँ तो यहाँ पर ये जो मैं आपको आशिरवाद तो दे सकता हूँ पर मैं एक जगे टिक्के नहीं रह सकता हूँ मुझे बहुत प्राब्लम होती है इस्टैबिलिटी में मैं तो इदर उदर अपनी चुपे बैटके घुमता रहता हूँ तो मैं आपके महाकावी लिखने में कैसे मदद करा सकता हूँ फिर वेदवियास जी कहते हैं कि आप यहीं बैठिये मैं आपको बहुत सारे लड़ू लाके दूँगा आप लड़ू खाते रहिएगा और मुझे अपना आशिरवाद दीजेगा कि मेरे इस महाकावी लिखने में कोई विखन ना आए क्योंकि आप विखन हरता है आप प्रग्या के देवता है आप बुद्धी के देवता है तो आप यहां बैठे रहेंगे तो मैं बहुत अच्छे से महाकावी लिख पाऊंगा और उसी टाइम उसी दौरान आप लड़ू भी खाते रहना तो यहां पर वो कहते हैं कि अरे मुझे एक जगे बैठने में बहुत प्राब्लम होती है तो मैं यहां पर बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस करूँगा क्योंकि मुझे गुमने फिरने की बहुत आदत है तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन है तो वो कहते हैं कि आप ठंडी मिट्टी का लेप लगा दिया जाएगा जिससे आप एक जगे स्टेबल रह सकें तो इस सरे से पूरा महाकावी की रचना की गई और अंत में जब महाकावी पूरा हो गया तो वेदवियास जी ने उनसे पूछा कि अब ये जो कावी पूरा हो चुका है तो अब next what तो फिर गणेश जी ने कहा कि ठीक है मैं अब यहां से प्रस्तान करता हूँ क्योंकि महाकावी लिखा जा चुका है लेकिन फिर वेदवियास जी ने कहा कि आप प्रस्तान जो करेंगे वो कैसे करेंगे क्योंकि ये जो मिट्टी है ये सूख चुकी है जो गीली मिट्टी का लेप आप पे किया गया था सूख गया है तो बेटर है कि आपका अब विसर्जन किया जाएगा पानी में जब विसर्जन किया जाएगा तो ये सारी मिट्टी धुल के साफ हो जाएगी और आपको शीतलता मिलेगी इस पवित्र जल से तो इस तरह से गणेश जी का विसर्जन किया गया और इस तरह से जब गणेश जी की स्थापना होती है तो उसके 10 से 12 दिन तक हम उनको मोदक का भोग चड़ाते हैं लड़ूओं का भोग चड़ाते हैं लेकिन कुछ समय बाद उनका विसर्जन कर दिया जाता है क्यों? Because this time period was taken to write up this big epic that is called महाभारत तो इस तरह से जैसे गणेश जी को WhatsApp किया गया और अर्जेंट बुलाया गया वैसे ही English में भी Paradise Lost लिखने के लिए John Milton ने क्या किया? WhatsApp किया Muse को Goddesses को WhatsApp किया कि आप जल्दी से जल्दी आए मुझे inspirational प्रोवाइट करें और यहाँ पर आपकी प्रेणना से मैं क्या करूँगा? इतना बड़ा महाकावे लिख पाऊंगा तो आप मुझे please अपना आशिरवात दीजिए जिससे मैं बहुत अच्छी चीजे लिख पाऊं अब इससे related एक fact आपको और याद रखना है वो fact क्या है? कि Muse ऐसा माना जाता है कि इसने Old and New Testament लिखे थे ठीक है? Muse was considered as the writer, the composer of Old and New Testament तो यह testament जो Muse ने लिखे थे, तो Muse को कितनी जानकरी होगी? जैसे हमें बताया गया है कि Rig Ved, Ather Ved, Yajur Ved, यह सब किसी दा किसी रिशियों ने लिखे है तो जिन रिशियों ने लिखे हैं, यह कोई साधारन व्यक्ती तो हुँगे रही, यह अलोकिक शक्तियों से लेस होते थे, और यह जो supernatural powers इन में होते थे, उसी के माध्यम से यह वेद लिख सके तो वैसे ही Muse जो है, उसने Bible में Old and New Testaments लिखे और Old and New Testament लिखने के बाद, फिर John Milton अब इनको बुलाता है, आवान करता है और आवान करने के बाद बताता है, कि प्लीज मुझे inspiration प्रोवाइट करें कि जैसे आपने Old and New Testament लिखा है, वैसे ही मैं Paradise Laws लिख पाओ Next देखते हैं, और क्या characters है? Next character में हम देख रहे हैं, कि यहाँ पर Satan की बात हो रही है और Satan में जो sin है, यहाँ पर sin क्या है? अपराद, sin, यह sin जो है, यह किसकी बेटी है? यह बेटी है, सेटन की, ठीक है? सेटन की बेटी है, अब यहाँ पर यह सेटन की बेटी कैसे है? तो यहाँ पर जैसे ही कोई thought बहुत जादा होता है, तो वो bulging हो जाता है सेटन के एक bulging हुई, और उस bulging से क्या निकला? उसकी daughter निकली, that is called sin जैसे कहा जाता है ना हनुमान जी के लिए कि पसीने की बून से उत्पन हुए थे तो वैसे ही सेटन की daughter कैसे उत्पन हुई थी? बहुत जादा aggression से, बहुत जादा violent thoughts से एक bulging हुई और bulging से यह इनकी daughter जो है वो उत्पन हो गई, sin तो यहाँ पर sin जो है, यह daughter है किसकी? सेटन की, और इसी daughter को, सेटन क्या कर देता है? इसी daughter का rape कर देता है और rape करने के बाद क्या होता है? एक बेटा पैदा होता है और उस बेटे का नाम होता है death अब यह death क्या है? Spawn of Saturn Spawn word एक adjective है, जो की use किया गया है eggs के लिए जैसे यहाँ पर पानी में, जो मेंड़क होते हैं, वो अपने अंडे देते हैं जो मचलिया होती है, वो बहुत सरे group में, bunch में एक अंडे देती है तो उसी तरह से यह जो सेटन का जो बेटा है यह spawn की तरह, spawn of सेटन, यानि कि एक अंडा था एक अंडा था, एक तरह की बुराई थी, एक तरह की bulging थी जो की पैदा हुई, सिन का जो बेटा है यह सिन जो है, यह सेटन की daughter है और जो death है, यह death कब पैदा होता है? जब सेटन सिन का rape करता है अपनी ही बेटी का रेप कर रहा है क्योंकि ये क्या है शैतान है तो पेशाची प्रवर्ती तो इसमें होगी ही तो यहां पर ये सेटन जब रेप कर रहा है सिन का तो बेटा पैदा होता है that is called death and death is used with the adjective of spawn of Saturn यानि कि ये सेटन का अंडा है सेटन का अंडा मींज वही ये इसी का ही रूप है इसी की ही फोटो स्टेट है रेपलिका है और देखें Adam और Eve Adam और Eve क्या है ये भगवान द्वारा बनाए गए humankind है ठीक है human being है और इनको एक शक्ती से लेज किया गया है that is free will अभी मैंने बात करी कि राष्टपती को क्या प्राप्त होती है discretionary powers होते हैं स्वेचिक शक्तियां होती है वैसे ही इस Adam और Eve को बताया गया किसके साथ में बनाया गया free will के साथ में कि तुम्हारे सामने बुराई भी होगी और अच्छाई भी होगी और तुम जो चाहो अपने विवेक के आधार पर चाहे तो दिमाग की मानो चाहे दिल की मानो it's up to you तो इनको कहा गया कि you are completely free to do anything to do any activity to take any decision everything is in front of you positive भी है और negative भी है अच्छाई भी है और बुराई भी है अब यहाँ पर आपका निर्ना है कि आप इसमें से क्या select करते हैं अपनी चेतना को या फिर अपने दिल की बात मानते हैं अपने emotions की बात मानते हैं और अपने passion अपने आप पर इतने ज़्यादा हावी हो जाते हैं कि आप अपने दिमाग की बात को भूली जाते हैं यह आप पर depend करता है कि आप plus को select करते हैं कि minus को, अच्छाई को select करते हैं कि बुराई को, यह निर्णय में आप पे छोड़ता हूँ, यह किसका creation है, भगवान का, और भगवान ने यह first जो औरत बनाई, जो mother of mankind कहलाती है वो eve है, और यह adam जो है, वो father है mankind के, तो इस तरह से यह जो दो character बनाए गए, यह कैसे बनाए गए, यह ऐसे बनाए गए, कि इनको मुक्त कर दिया गया, किस से, they are the free radicals, they are free to take any kind of decision, जैसा कि हमने अपने previous वीडियो में भी बात की थी, sovereign, God is absolute sovereignty, is God, तो यहाँ पर यह भी sovereign है, इनकी प्रभू सत्ता है, यह कुछ भी कर सकते हैं, अपना निर्ने खुद ले सकते हैं, अब वो निर्ने अच्छा हो, चाए बुरा हो, यह सब उन पे depend करता है, अगर बुरा निर्ने होगा, punishment भी इनी को मिलेगा, अच्छा होगा, तो फाइदा भी इनी को मिलेगा, इस सरे से यह Adam और Eve, जो Paradise Lost है, उसके character है, next देखे, राफेल, यह character आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, यह कौन है राफेल, तो राफेल जो है एक आर्क एंजल है, आर्क एंजल मतलब क्या होता है, उस chronological order में, नीचे वाला, एंजल से नीचे वाला जो order होता है, उसको हम कहते हैं, आर्च एंजल, तो यह आर्च एंजल जो था, राफेल था, राफेल को कौन सा पोस्ट मिला हुआ था, त. आर्क एंजल, और यह आर्क एंजल क्या करता है, इसका main function क्या होता है, he was sent to one Adam, dangers in garden Eden, इसको भेजा जाता है, इस आर्क एंजल को भेजा जाता है, heaven से, कहाँ पर Eden garden में, और Eden garden में, वो सचेत करता है, attention देता है, Adam को घ्याद कराता है, क्या बताता है, तो वो Adam को बताता है, कि इस Eden garden में, tree of knowledge है, इस Eden Garden में forbidden fruit है, तो ये तुम्हें किसी भी तरह से इस fruit को नहीं खाना है, तुम अभी बिल्कुल nude हो, naked हो, सारी बुराईयों से उपर हो, तुम बिल्कुल angels की जो category होती है, जो heaven की category होती है, heaven का ही एक रूप है Eden Garden, तो इस Eden Garden में आराम से खुशी-खुशी रहो, बहुत अच्छे से सितोलिया खेलो, cricket खेलो, लेकिन तुम्हें बस एक ही ध्यान रखना है, एक ही बुराई नहीं करनी है, that is, don't eat that forbidden fruit that is apple on the tree of knowledge, जो tree of knowledge पे जो fruit लगा है apple, वो तुम्हें किसी भी परिस्तिती में नहीं खाना है, अब आप तो जानते ही हैं, कि बच्चे कैसे होते ह जो चीज मना करो, वो जादा वही करते हैं, अगर आप उनको कहेंगे, बंदर होते हैं वो पूरी तरह से, अगर आप उनको कहेंगे कि फोन को हाथ मत लगाना, तो वहाँ पर वो फोन को हाथ नहीं लगाएंगे, और फिर हसेंगे, कि देखो आपने कहा था फोन को हाथ मत ल वाइलेट की यह rules किसके God के तो यहाँ पर यह जो Adam है यह सावचेत किया जाता है इसको बताया जाता है राफेल के द्वारा कि यहाँ पर Eden Garden में एक ही तुम्हें ध्यान रखना है कि क्या नहीं करना है Tree of Knowledge में से Apple वाला Fruit Forbidden Fruit तुम्हें नहीं खाना है अब यह क्या करेगा वो ही खाने जाएगा जो मना किया है ठीके तो यहाँ पर यह जो Michael है यह कौन है Journal in God's Army यह भी एक सेनापती है इश्वर की सत्ता में इश्वर की आर्मी में Evict Adam and Eve from Paradise अब यहाँ पर यह जो Paradise है Paradise क्या है Eden Garden यह जो Paradise है यहाँ से निकालने का संदेश चेकाउट करने का संदेश इश्वर ने संदेश देता है क्या कि मैंने Adam और Eve को कहा था कि वो Tree of Knowledge का Forbidden Fruit, Apple मत खाना लेकिन खा लिया उसके बाद में अब इनको निकाल दिया जाएगा Eden Garden से और निकालने का जो Message है वो Instagram पे या Facebook पे नहीं होगा वो कौन बताएगा Michael Michael यह Message लेके आता है संदेश लेके आता है बताता है कि फटा फट से Adam और Eve Just check out from this garden That is Eden Garden Because you have lost the eligibility of staying over here So you have to You are expelled from this garden यह संदेश भगवान का कौन लेके आता है वो आपको नाम याद रखना है पूछा जा सकता है और यह नाम क्या है That is Michael यह Michael क्या करता है कि कल आपको check out नहीं करना है Michael यहाँ पर आज के आज कल नहीं आज के आज आपको check out करना है Eden Garden से Because जो आपको मना किया गया था वही आपने कर लिया So now you are no more over here You have to quit this place यह जगे आपको छोड़नी पड़ेगी खाली करना पड़ेगा Just check out तो यहाँ पर यह संदेश कौन लेके आया है यह एक journal है भगवान की आर्मी में तो Michael आपको याद रखना है Adam और इव आपको यादी होगा Garden Eden आपको याद रखना है सबसे important Raphael Raphael वाला ज़रूर आपको चीज़ याद रखनी है क्योंकि यही conversation करता है Adam से और सारी चीज़े Adam को बताता है कि उसे Eden Garden में क्या-क्या नहीं करना है अब उसने जब Adam ने जो पाप कर लिया है disobedience कर लिया है उसके बाद अब इसके पोते पोती आगे आने वाली generation इसकी कैसी होगी उन सब के बारे में knowledge उन सब के बारे में information भी कौन देगा Raphael देगा यह cafeteria में बैठे हुए दोनों अब Raphael बता रहा है कि तुमने गलती कर दी है और गलती करने के बाद अब इसका भुगता तुम्हारी पुछते नहीं जो generation है उनको भी भुगतना पड़ेगा यह सारी बाते भी कौन बताता है Adam को Raphael ठीक है तो इस तरह से आपको यह characters याद रखने हैं आगे देखिए मैंने लिखे हैं कि नहीं लिखे हैं यहाँ पर Gabriel कौन है Gabriel भी एक Ark Angel है इन God's Army यहाँ पर मैंने बात की थी war की तो war तो हो रहा है किसके बीच में Satan और God की बीच में कुछ Angels जो है वो दल बदल कानून के अंतरकत उन्होंने जो मंत्री है उन्होंने अपनी party change कर ली किस में चले गए Satan की party में चले गए कुछ लोग भगवान की party में रह गए भगवान की army में रह गए उनके नाम हम पढ़ रहे Gabriel is the Arch Angel ठीक है अब यहाँ पर गणेशा होता गणपती होता तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह याद हो जाता लेकिन यह कुछ English के नाम है तो करने में दिक्कत आती है लेकिन सिर्फ यह याद रखिएगा कि Gabriel जो है वो Arch Angel है और भगवान की army में है Abdel कौन है यह बहुत important है Abdel जो character है यह सिर्फ और सिर्फ ऐसा देवदूत है जो कि Satan के खिलाफ खड़ा होता है मना कर देता है कि मैं Satan की army में Satan के rebellion में उसके withdraw में उसका साथ नहीं दूँगा सारे के सारे Angels एक एक करके किस में जा रहे है Satan में जा रहे Satan की army में जा रहे लेकिन यह भाई साब जो है यह मना कर देते हैं इसलिए मैंने इनको नाम दिया है विभीशन ठीक है यह विभीशन नाम में इसलिए दिया है क्योंकि जिस तरह से रावन का जो भाई होता है विभीशन वो सबसे जादा भक्ती रखता है शीराम के प्रती क्योंकि उसे पता है कि रावन कितना ही शक्तिशाली हो लेकिन लास्ट में जीत किस की होगी राम भगवान की तो उसी तरह से ये भी विभीशन होता है इसे पता है कि सेटन हारने वाला है और इसे ये भी पता होता है कि इश्वर की सत्ता को चुनौती नहीं दी जा सकती नोबडी कें चैलेंज दा आल्माइटी गॉड तो इस वज़े से ये जो एबडील जो आर्क एंजल है ये एक मात्र ऐसा देवदूत है जो कि सेटन की आर्मी में उस वक्त नहीं जाता है मना कर देता है तो यहाँ पर विभीशन से इसको कंपेर किया जा सकता है कि ये सारे एं आमी नहीं जॉइन करता है और आइसोलेशन में ईश्वर के हैवन में ही रह जाता है तो इस एबडील नेक्स देखे बिल्जी हब ये बिल्जी हब आपके मैकबेट में भी आया है एक कॉमिक रिलीफ आता है और उस कॉमिक रिलीफ में बता रखा है जब ये जो गेट कीपर है जो Macbeth के कैसल में gatekeeper बना हुआ होता है वो कहता है with the name of Bilzi Hub और ये Bilzi Hub क्या है ये भी illusion है ये कहां से लिया गया है Bilzi Hub is the fallen angel ये Satan की army में आ जाता है जैसे ही rebellion होता है ये fallen angel है यानि कि fallen मतलब स्वर्ग से निकाले गए लोग तो जो भी स्वर्ग से निकाले गए angels हैं उनको हमने क्या कहा fallen angels कहा mentioned in Hebrew Bible ये आपको याद रखना है ये कहां पर है Bible में Hebrew Bible में इसका जिक्र किया गया है Bilzi Hub और वो completely Saturn का जो है right hand बन जाता है relies on Saturn Saturn का right hand बन जाता है ये यानि कि Saturn का supporter जो भी Saturn कहता है ये हाँ हाँ कहता रहता है everything जो भी Saturn द्वारा कहा जाता है is the big supporter of Saturn and we can say that he is the right hand of Saturn कौन? Bilzi Hub तो इस तरह से characters बहुत अलग हैं आपको इनको याद रखना है अगर फिर भी आपको ये चीज़े tough लग रही है कि हमें तो समझ में नहीं आ रहा है इतना लेंदी है इतने English नाम है इतना ज्यादा explanation है तो देखिए कोई भी चीज कोई भी अच्छी चीज आसान नहीं होती आप पढ़ाई करें वो tough है आप काम करें वो tough है आप नरेगा में job करते हैं तो भाटे तोड़ना भी आसान नहीं होता है वो भी बहुट tough है तो इस तरह से कोई भी काम आसान नहीं होता जैसे हमने सुन रखा है कि चंद्रगुप्त मौरे चानक के से कहता है कि मैं ऐसे ही राजा नहीं बन सकता क्या घनानंद को मार के और राजा बन जाओ इतनी सारी मुसीबतों का सामना करके इतने सेक्रिफाइस करके ही राजा बना जाए ये कहां कह रखा है तो फिर उसको चानक के जवाब देता है कि अरे ये कह तो नहीं रखा लेकिन अगर इतने सेक्रिफाइस सभी कर लेते तो आज सभी तुमारी जगे विद्धिमान होते सभी राजा बन जाते तो अगर ये राजा कुछ लोगी बनते हैं क्यूं बनते हैं? क्योंकि कुछ लोगी sacrifice करते हैं कुछ लोगी hard work करते हैं कुछ लोगी अपने आप पर believe करते हैं तो यहाँ पर जो hard work करेगा, जो sacrifice करेगा, उसे चीजें मिलती हैं अन्य था, सभी लोग राजा ही होते, कोई भी दर्बारी नहीं होता, सब राजा होते लेकिन everybody couldn't do these kinds of sacrifice So, they are the mediocre person and the special person is able to do all these sacrifices तो यहाँ पर इस question का answer है, तो इसी तरह से यह जो facts है, यह आपको याद रखने है इतना आसानी से मैं आपको समझा रही हूँ, तो at least आपका काम बनता है कि आप उन्हें याद रखे Next देखे, Moloj कौन है? Moloj जो है वो Satan की military में एक angel है, ठीक है? इसका इतना ध्यान रखने की जरूत नहीं है, फिर यह बैलियल, बैलियल कौन है? Passive fallen angel, he represents a part of all that secretly wishes God would take them all back यह बैलियल एक ऐसा angel है, जो fallen angel तो है, लेकि कैसा है? Passive यह पूरे के पूरे Satan की army में as a fallen angel शामिल तो हो गया है, लेकिन यह कैसा है? निश्क्रिय है, inactive है, क्यों? क्योंकि उसको पता है कि एक न एक दिन इश्वर क्या करेंगे? इन सारे angels को heaven में वापस allowed कर देंगे, तो इस वज़े से यह यह मानता है कि fighting करने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि होए वही जो रामरची राखा, तो यहाँ पर इसका विश्वास है कि जो इश्वर ने design कर रखे हैं episode, वही सब कुछ होंगे, मेरे active हो जाने से कोई फरक नहीं पढ़ने वाला तो यह बेलियल बिल्कुल ही passive fallen angel है और इसको विश्वास है कि इश्वर की सत्ता में, इश्वर के heaven में हम बहुत जल्दी वापस ले लिये जाएंगे, ऐसा कौन सा character है, वो है बेलियल आप हम देख रहे हैं memon, memon कौन है, fallen angel है ये भी और ये compromiser है, ये compromise कर लेता है, कुछ लोग होते हैं न, compromise कर लेते हैं, रोता मरते की खबर लाता है, तो यहाँ पर ये memon भी है, वो compromise कर लेता है हर परिस्तिती से कि ठीक है, सेटन की आर्मी में आगए, अब सेटन fighting कर रहा है, अब कौन जीतेगा, ये सब बाते छोड़के हमें adjust करना चाहिए, किसमें? adjust करना चाहिए कि जो ये hell हमने बनाया है, जो ये नरक हमने बनाया है, जिसका राजा सेटन है, उसमें खुशी-खु गया है, मद्यम मार्गी, मद्यम मार्गी मतलब जो है बस उसमें खुश हो जाओ जादा, बहुत जादा एक्स्प्लोर करने की जरूद नहीं है, बहुत जादा adventurous जणनी जाने की जरूद नहीं है जैसा भी है उसमें satisfied हो जाओ तो वैसा ही यह character है Fallen bilder that is memon ये compromise कर लेता है कि जो परिशित्या है जो मेरी किस्मत में होगा होगा लेकिन मैं कर्म शील नहीं बनना चाता कर्म के आधार पर अपनी किस्मत नहीं बनाना चाता जो हो रहा है that is well and good तो यहाँ पर ये compromiser का नाम पूछा जाये तो मैं मन हाला कि इतना important नहीं है important कौन हुआ बेलियल क्यों क्योंकि इसको पूरा पका विश्वास है कि बहुत जल्दी हमें इश्वर के सामराज्य में बुला लिया जाएगा अभी ये कहां पर है Satan की army में है fallen agent है लेकिन ये passive है क्योंकि इसको पूरा विश्वास है कि सारा game कौन खेल रहा है God खेल रहा है God ने ये सारा episode बनाया है और बहुत जल्दी Satan का पतन होगा और हम वापस comeback करेंगे welcome back होगा हमारा कहां पर heaven में देखिए और कोई slide बनाई है क्या मैंने हाँ ये important terminology जो आपको याद रखनी है पेंडेमोनियम पेंडेमोनियम क्या है जैसे हमारे state का capital होता है जैसे हमारे इंडिया का capital है डेली वैसे ही पूरे नरक सामराज्य का पूरे नरक का capital क्या है पेंडेमोनियम pen means all pen का मतलब क्या होता है यह आपसे पूछा जा सकता है एक्जाम में याद रखिएगा pen मतलब होता है all और demonium मतलब होता है demons so all the demons सारे राक्षस जहां रहते है उसको कहा जाता है pandemonium तो pandemonium is the capital of hell यह नर्प का सबसे center point है सबसे hub है जिसको हमने कहा pandemonium इसको bifurcate करके भी हमने देख लिया कि literal meaning क्या है pen means all and demonium means demon so all the demons are living or residing over a place that is called pandemonium and which is also the capital of hell dictonomy क्या होता है dictonomy means to create conflict good or evil soul and body soul and body उसको हम कहते हैं dictonomy कैसे dictonomy को याद रखना है जैसे किसी लड़के की शादी हुई अब शादी होने के बाद पत्नी कहती है कि तुम्हारा अधिकार है क्या अधिकार है तुम्हारा कुछ फर्ज भी है और ये फर्ज और अधिकार as a party as a husband तुम्हें निभाने होंगे और उसी दौरान उसके जो लड़की की मा होती है वो कहती है कि मेरा बेटा चीन लिया बहु ने और मेरा बेटा बहुत बदल गया है कैसे बदल गया है कि वो बहु के बहकावे में आ गया है और आप मेरी बिल्कुल नहीं सुनता है तो यहाँ पर ये जो लड़का है ये बहुत ज़्यादा असमंजस में हो जाता है कैसे कि मैं बहु की सुनू, अपनी पत्नी की सुनू या अपनी मा की सुनू मा की सुनता हूँ तो मेरा पती धर्म बेकार हो जाता है और अगर पती धर्म निभाता हूँ, अपनी पत्नी की सुनता हूँ तो माता पिता ने जिनों ने मुझे जनम दिया है उनके प्रती कर्तवियों में रोडे आ जाते हैं violation हो जाता है तो इस वज़े से वो बहुत ज़्यादा conflict उसके दिमाग में रहता है कि किसका साथ दिया जाए पत्नी का की मा का and that conflict can be called as dictonomy यहाँ पर dictonomy क्या है this is again a dictonomy this is again a conflict but it is not between पत्नी अन मा this is between good and evil soul and body etc तो यह जो conflict पैदा होता है कि यह body जो है यह हमें जो दी गई है यह अराधना के लिए दी गई है ध्यान के लिए दी गई है कि इस संसार में काम करने के लिए दी गई है और टिक टॉक देखने के लिए दी गई है तो यह body इसके लिए है और क्या इसमें soul है और अगर soul है तो इस body का प्रयोग कैसे किया जाना चाहिए ये conflict आया, फिर ये conflict आया कि good and evil, हमें अच्छा करना चाहिए, तो ऐसा क्यों होता है, कि जितने भी अच्छे लोग है, उनके साथ ही गलत क्यों होता है, वो ही क्यों दुखी है, जो बुरे लोग है, वो तो बहुत जादा खुश है, तो इस तरह कि जब conflict पैदा होते हैं, तो हम कहते हैं, dictonomy, ठीक, next देखे, epic simile, यहाँ पर paradise lost जो है, वो क्या है, एक epic simile है, epic यानि की महाकावय, simile मतलब comparison, तो यहाँ पर complex poetic comparison, इस poem में, इस महाकावय में, बहुत ही जादा comparisons किये गए है, तुलना की गई है, ठीक है, और यह तुलना कैसी है, बहुत ही जादा जटिल ह बहुत ही जादा मुश्किल है, जिसको हमने कहा, epic similes, epic similes are used in paradise lost by John Milton, and what are epic similes, they are complex poetic comparisons, तो इस तरह से हमने कुछ characters का analysis देखा, कुछ terms देखे, that is, pandemonium और dictonomy, और kind of epic simile, यह सारे terms में किस आधार पर ला रही हूँ, मैं उस आधार पर ला रही हूँ, कि exam में आपके जो questions आते है और उन questions में यह जो tough words आते हैं, इसकी terminology पहले ही solve कर ली जाए, और इमानदारी से मैं अपना काम कर रही हूँ, तो आप ही इमानदारी से यह सारे videos देखे, like करें, share करें, comment box में comment दे, और बहुत अच्छा पढ़ें, और मेरा यही एक मुकाम है, मेरा यही आशा है, और मैं य यही अपेक्षा करती हूँ आप से कि आप इन सारे videos को देखके, optimum utilization करेंगे इन videos का और अपना selection जो है वो सूनिश्चित करेंगे, thank you all of you, so before that, we will be proceeding in our next video, the original story of Paradise Lost, thank you. झाल